नमस्कार दोस्तों, good morning and welcome to this video. मैं उमेश मौर्य हाजिर हूं current affairs की सीरीज में आज की वीडियो लेकर, जिसमें हम डिस्कस करेंगे current affairs के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस होते हैं वो आपके आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत ही रिलेवेंट होते हैं, राइट। साथ में हम जब इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं तो उनसे रिलेटेड कुछ और भी जानकारी आपको जानने को मिलती है जो कि स्टेटिक नॉलेज का पार्ट हो सकती है या वो current affairs का ही पार्ट हो सकती है, जिससे और भी क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको लगे उसको आप नोट किया करें और उसको आप एग्जाम टाइम में जरूर रिवाइज करें ताकि आपको डायरेक्टली वहां पे हेल्प मिल पाए, राइट। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has won the third term to serve as the PM of Canada? Canada के प्रधानमंत्री के रूप में सेवा देने के लिए तीसरा कार्यकाल किसने जीता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है Jagmeet Singh, Justin Trudeau, Maxime Bernier, Annamie Paul, right. तो मैं आपको सही उत्तर बता देता हूं, सही उत्तर है जस्टिन ट्रूडो जी। तो जस्टिन ट्रूडो ने यहाँ पे तीसरा कार्यकाल जीता है, मतलब तीसरी बार वो कनाडा के प्रधानमंत्री चुने गए हैं। अभी आपको मालूम होना चाहिए कि हाल ही में वहाँ पे पार्लियामेंट्री इलेक्शंस हुए हैं। पार्लियामेंट्री इलेक्शंस में जस्टिन ट्रूडो की पार्टी ने जीत हासिल की है और इसी वजह से यहाँ पे इनको तीसरी बार प्रधानमंत्री चुना गया है। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि जस्टिन ट्रूडो जो है वो 2015 से कनाडा में प्रधानमंत्री के तौर पे काम कर रहे हैं, राइट। तो इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के टर्म में क्वेश्चन बन सकता है। नाउ देखते हैं next question. In Uttar Pradesh near which city the government has cleared a proposal to develop an electronic park? Uttar Pradesh में किस शहर के पास सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक पार्क विकसित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है प्रयागराज, वाराणसी, नोएडा या लखनऊ। तो मैं आपको सही उत्तर बता दूं, सही उत्तर है नोएडा जी। तो नोएडा के पास इस इलेक्ट्रॉनिक पार्क को विकसित किया जाना है और मैं आपको बताऊं कि ये जो पार्क है वो यमुना एक्सप्रेसवे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो अथॉरिटी है उसके अलोंग में इसको बनाया जाना है, मतलब कि उसके अंडर में इसको बनाया जाना है। आ, मैंने यहाँ पे नाम लिया है, इसको आपको याद रखना है, एब्रीविएशन का टर्म ये पूछा जा सकता है। क्या नाम है? Y E I D A, right. तो इसका जो फुल फॉर्म है that is Yamuna expressway industrial development authority. आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि यमुना एक्सप्रेसवे जो है वो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो शायद अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगा। तो उसी के अलोंग में यहाँ पे एक अथॉरिटी बनाई गई है, Yamuna expressway industrial development authority, मतलब कि इस एक्सप्रेसवे के अलोंग में कुछ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट्स होने हैं और कुछ पार्क एस्टेब्लिश किए जाने हैं, तो उन्हीं में से एक पार्ट है इलेक्ट्रॉनिक पार्क, राइट। और मैं आपको बताऊं कि इलेक्ट्रॉनिक पार्क जो है वो लगभग 250 एकड़ में बनाया जाना है, राइट। तो ये भी आप याद कर लें। तो जो यहाँ पे यमुना एक्सप्रेसवे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट अथॉरिटी है वो बेसिकली क्या करेगा, इन सारे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट जो भी डेवलपमेंट्स होने हैं उनको मैनेज करेगा या अपनी रिकमेंडेशन देगा या उसकी अप्रूवल लेनी पड़ेगी कि किस तरीके से यहाँ पे या इस एक्सप्रेसवे के अलोंग में डेवलपमेंट होना है, राइट। तो अपने आप में ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये पार्क। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि इलेक्ट्रॉनिक पार्क जो है वो न्यूली कंस्ट्रक्टेड जो एयरपोर्ट है, जेवर एयरपोर्ट, जेवर एयरपोर्ट के पास ही ये बनाया जाना है, राइट। तो ये भी आप याद कर लें। जेवर एयरपोर्ट के टर्म में भी आप पढ़ सकते हैं, डिटेल में जानकारी ले सकते हैं, बिकॉज ये भी क्वेश्चन का पार्ट हो सकता है, राइट। सो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The next question is, in which category Brigadier S V Saraswati has received National Florence Nightingale Award 2020? Brigadier S V Saraswati को किस श्रेणी में राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2020 मिला है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है, नर्स एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे, क्लिनिकल नर्स के तौर पे, या नर्स एजुकेटर रिसर्चर के तौर पे, या एएनएम के तौर पे। तो यहाँ पे सही उत्तर है नर्स प्रशासक के तौर पे, यानी कि नर्स एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं, ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती, यानी कि एस वी सरस्वती जो हैं वो मिलिट्री में ब्रिगेडियर हैं। तो उन्होंने मिलिट्री के हॉस्पिटल्स में जो नर्स हैं उनको एक तरीके से उनको उनके काम को एडमिनिस्ट्रेशन करने के टर्म में यहाँ पे ये पुरस्कार दिया गया है। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि देश के राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी ने इन पुरस्कारों को दिया है। 51 हेल्थ केयर और नर्सेज को, मतलब कि 51 नर्सेज और हेल्थ केयर को मिलाकर ये पुरस्कार दिया गया है, मतलब कि सबको अलग-अलग दिया गया है इन डिफरेंट कैटेगरीज, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती को किस कैटेगरी में यहाँ पे दिया गया है। तो नर्स प्रशासक के तौर पे, यानी नर्स एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे, क्लिनिकल नर्स के तौर पे भी दिया गया है, एएनएम के तौर पे भी दिया गया है, नर्स एजुकेटर एंड रिसर्चर के तौर पे भी दिया गया है। किनको किनको ये मिला है आप इसको डिटेल में इस पूरी लिस्ट को पढ़ सकते हैं और एक तरीके से उसको याद भी कर सकते हैं, पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है सिर्फ कि ब्रिगेडियर एस वी सरस्वती को जो है नर्स एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे रखा गया है, लेकिन और भी लोग जो जुड़े हैं अदर कैटेगरी से उनको भी याद करना जरूरी है, कहीं से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। अब अगर हम यहाँ पे बात करें कि ये जो पुरस्कार है वो क्यों दिया गया है, 51 हेल्थ केयर जो वर्कर्स हैं या नर्स हैं उनको ये पुरस्कार क्यों दिया गया है, तो मैं आपको बता दूं कि ये पुरस्कार उन्हीं लोगों को दिया जाता है जिन्होंने अपनी फील्ड में एक तरीके से सेल्फलेस डेडिकेशन देते हुए, कंपैशन दिखाते हुए अपने काम को बखूबी निभाया है। और ख़ास तौर पे इस साल मतलब ये जो पुरस्कार दिया गया है ख़ास तौर पे कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के दौरान जो सेवाएं दी गई हैं, जो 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 काम हुए हैं हेल्थ वर्कर्स के थ्रू और नर्सेज के थ्रू, तो उन कामों को एक तरीके से यहाँ पे उल्लेखनीय बनाते हुए ये पुरस्कार दिए गए हैं, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम यहाँ पे नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड की बात करें कि ये अवार्ड है क्या और किनको दिया जाता है, तो आपको मैं बताऊं कि ये जो अवार्ड है वो 1973 में इंस्टीट्यूट किया गया था इंडियन गवर्नमेंट के थ्रू।
और यहाँ पे जो वर्ड आ रहा है नाइटिंगेल, मतलब कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल, तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल का नाम यहाँ पे जोड़ा गया है, फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो कि बेसिकली मॉडर्न नर्सिंग की फाउंडर मानी जाती हैं, राइट। तो उनके नाम पे इस पुरस्कार को रखा गया है नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड। ये आपको मालूम होना चाहिए, याद रखना है। यहाँ पे अवार्ड के टर्म में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कंफ्यूजन इसलिए मैं बोल रहा हूँ बिकॉज इसी से मिलता जुलता एक और पुरस्कार है इंटरनेशनल लेवल पे, जिसका नाम है यहाँ पे फ्लोरेंस नाइटिंगेल मेडल। क्या है? फ्लोरेंस, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं, आपको ये भूलना नहीं चाहिए, Florence Nightingale Nightingale medal, right. तो ये देखिए यहाँ पे मेडल की बात हो रही है, फर्क यही आ रहा है। हम हमारे यहाँ मतलब इंडिया में जो अवार्ड है वो क्या है, नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड है, और यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल पे जो बात हो रही है that is Florence Nightingale medal, right. तो ये अवार्ड है इंटरनेशनल लेवल पे, और ये जो अवार्ड है वो इंडिया में दिया जाने वाला अवार्ड है, किनको? नर्सेज और हेल्थ वर्कर्स को दिया जाता है उनके अपने काम में एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परफॉर्मेंस देने के लिए, राइट। तो अब आप यहाँ पे थोड़ा से इसको भी जान सकते हैं कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल मेडल जो है वो कब बनाया गया था। तो ये भी जो है 1912 में इंस्टीट्यूट किया गया था International Committee of the Red Cross के थ्रू, राइट। आपको यहाँ पे याद कर लेना चाहिए International Committee of the Red Cross, right. तो मैं यहाँ पे सिर्फ रेड क्रॉस लिख रहा हूँ, वो आपको याद हो जाना चाहिए। रेड क्रॉस की जो इंटरनेशनल कमेटी है उसके द्वारा यहाँ पे इस अवार्ड को इंस्टीट्यूट किया गया था 1912 में। और ये इंटरनेशनल लेवल पे बेसिकली नर्स के द्वारा अचीव किया जाने वाला हाईएस्ट पुरस्कार है। जैसे इंडिया में नर्स या हेल्थ वर्कर के थ्रू अचीव किया जाने वाला ये हाईएस्ट अवार्ड है नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड, उसी तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे ये अपने आप में हाईएस्ट अवार्ड है, राइट। तो आप इसको डिटेल में जरूर पढ़ सकते हैं या इसके फर्क को, इसके नाम को आप दिमाग में अच्छे से रख लें, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड और फ्लोरेंस नाइटिंगेल अवार्ड, राइट। तो या ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। अच्छा, अब दूसरी चीज अब यहाँ पे हम थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल कौन थी। ये भी स्टैटिक जीके के टर्म में कई बार पूछा गया है, इसके छोटे छोटे क्वेश्चंस बने हैं, तो ये भी आपको जान लेना चाहिए कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है बेसिकली वो इंग्लैंड की थी और वो एक सोशल रिफॉर्मर थी, एक चिकित्सक थी, नर्स थी, मतलब बहुत सारे एक तरीके से सोशल रिफॉर्म के टर्म में उनके काम जुड़े हुए थे, राइट। लेकिन उनका जो मेन बाद में काम उल्लेखनीय हुआ वो नर्सिंग फील्ड का काम था और बाद में इस तरीके से वो फेमस हुई, इस तरीके से प्रसिद्धि पाई, खासतौर पे क्रीमियन वॉर के दौरान। आपको मालूम होना चाहिए कि क्रीमियन वॉर कब हुआ था, तो ये 1853 से 1856 के बीच हुआ था।
खासतौर पे रशिया और फ्रांस के बीच में, राइट। तो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट वॉर है, इसको भी आपको डिटेल में पढ़ना चाहिए। तो इस युद्ध के दौरान बेसिकली जो सोल्जर्स थे उन वो घायल हो रहे थे और उनकी ट्रीटमेंट करने के लिए, उनका इलाज करने के लिए वहाँ पे काफ़ी हेल्थ वर्कर्स की या नर्सेज की ज़रूरत थी। तो उन हेल्थ वर्कर्स या नर्सेज को ट्रेन करना या खुद ही सेवा में लगना नाइटिंगेल का यानी फ्लोरेंस नाइटिंगेल का जो योगदान रहा है वो बहुत ही उल्लेखनीय रहा है। और इसी टाइम पीरियड में या इसी काम की वजह से इनको वर्ल्ड लेवल पे प्रसिद्धि मिली थी और यहीं से कहीं ना कहीं इनको प्रेरणा मिली थी नर्सिंग को एज ए प्रोफेशनल लर्निंग के तौर पे देखने का, राइट। तो इन्होंने एक तरीके से नर्सिंग प्रोफेशनल लर्निंग को एक स्कूलिंग के टर्म में रखा या उसके लिए कॉलेज खुलवाए ताकि लोग नर्सिंग को एक प्रोफेशनलिज्म की तरह देख पाएँ, इसको प्रोफेशन की तरह एक तरीके से इसकी पढ़ाई कर पाएँ और आगे अपना इसमें करियर के तौर पे भी इसको रख सकते हैं, राइट। तो अपने आप में बहुत ही मोटिवेशनल और बहुत ही इन्फ्लुएंशियल इनका एक तरीके से जीवन परिचय है, इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। स्टेटिक जीके के टर्म में मैंने आपसे बताया है, कई बार ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, right. Now the next question, Guinness World Records has certified two Japanese sisters, uh, Umeno uh, Sumiyama and Komi Kodama, as the world's oldest living identical twins. What is their age? Guinness World Records ने दो जापानी बहनों उमेनो सुमियामा और कोमे कोडामा को दुनिया की सबसे ज्यादा उम्र की जीवित एक रूप जुड़वा बहनों के रूप में प्रमाणित किया है। उनकी उम्र क्या है? मतलब यहाँ पे जुड़वा बहनों की बात की जा रही है, एक जैसी दिखने वाली जुड़वा बहनों की बात की जा रही है और यहाँ पे रिकॉर्ड बना है कि ओल्डेस्ट यहाँ पे ट्विंस कौन बनी है, राइट। तो मैं आपको सही उत्तर बता देता हूँ, सही उत्तर है 107 इयर्स जी। तो यहाँ पे जो दोनों नाम हैं उमेनो सुमियामा और कोमे कोडामा, ये 107 इयर्स की हो चुकी हैं और इनका नाम जो है वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में दर्ज हो चुका है। तो ये तो अभी करंट में एक तरीके से इंपॉर्टेंट है ये, लेकिन आगे चल के ये स्टेटिक नॉलेज का भी पार्ट बन सकता है अगर ये रिकॉर्ड ब्रेक नहीं होता है, right. Now the next question, Who has launched the National Single Window System for Investors and Businesses? निवेशकों और व्यवसायों के लिए नेशनल विंडो सिस्टम किसने लॉन्च किया है? तो यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है श्री पीयूष गोयल, श्री राजनाथ सिंह, श्री नरेंद्र सिंह तोमर, श्री नितिन जयराम गडकरी। तो मैं आपको सही उत्तर बता देता हूं, सही उत्तर है श्री पीयूष गोयल, जो कि मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स हैं, राइट। और और भी यहाँ पे सारे मिनिस्टर्स ही हैं, इनके अपने अपने मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट्स हैं, उनको आपको मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, बताइए कौन किस डिपार्टमेंट का मिनिस्टर है, राइट। और आप यहाँ पे देखिए कि बात हो रही है नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम की। तो नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम है क्या? तो बेसिकली ये एक प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू यहाँ पे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं या जो इन्वेस्टर्स हैं या जो न्यू बिजनेसेस स्टैब्लिश होने हैं, न्यू बिजनेस सेटअप किए जाने हैं इन्वेस्टर्स के थ्रू या नए बिजनेसमैनों के थ्रू, तो जो फाइलिंग का चक्कर होता है, मतलब कि जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स के चक्कर काटने पड़ते हैं बहुत सारे अप्रूवल्स लेने के लिए, बहुत सारी रजिस्ट्रेशंस कराने के लिए या बहुत सारा वेरिफिकेशन कराने के लिए, राइट। तो इन सारी चीज़ों से छुटकारा दिलाने के लिए बेसिकली ये प्लेटफॉर्म को रखा गया है जिसका नाम है नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम। तो कहीं ना कहीं ये आने वाले समय में बहुत ज़्यादा ईजीनेस प्रोवाइड कराएगा एंटरप्रेन्योर्स के लिए, बिजनेसमैन के लिए या इन्वेस्टर्स के लिए, ताकि उनको गवर्नमेंट ऑफिसर्स के ज़्यादा से ज़्यादा चक्कर ना काटने पड़े, राइट। तो अपने आप में ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर ये नए बिजनेसेस के लिए सहूलियत प्रदान करेगा, राइट। तो अपने आप में इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। यही थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, रेलिवेंट हो सकते हैं। जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लगे नोट डाउन करें, जितना एक्स्ट्रा आप पढ़ पाएँ, जितना एक्स्ट्रा आप सर्च कर पाएँ अलग से, उसको आप जरूर सर्च करें ताकि आपको एक्स्ट्रा जानकारी मिले और आप ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट से एनरिच्ड हो पाएँ, ताकि एग्जाम में किसी भी पॉइंट से अगर क्वेश्चन बने तो आपसे छूटे ना, राइट। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल में नए हैं तो इसको आप सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे मिस ना हो। अगर आप सोशल मीडिया में फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हैं तो वहाँ पे भी आप हमको फॉलो करें ताकि इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपसे मिस ना हो, बिकॉज वहाँ पे भी आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन दी जाती रहती है, राइट। तो पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day, thank you.